हेले फ्रेंट्स वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल यह 32 इंच का कोड़क कंपनी का एड़ेटी टीवी है जिसमें प्रोब्लम है कि यह ब्लैंक डिस्प्ले में है नो पिक्चर है हलका हलका सा बलू जैसा रोशनी दिखता है कोई भी ग्राफिक नहीं दिखता है तो फ्रेंट्स इसमें हम क्या करेंगे और कैसे ठीक करेंगे जह हम आगे बताएंगे पूरा देखने देखते रहिए पूरा दिखेंगा तभी समझ पाईएगा कि इसको हम इस्टेंडवाइस एडिलिज करते हैं पहले फिर दिखाते हैं आपको क्या प्रब्लम है कि इस्टेंडवाइस एडिलिज हो गया इसमें देखिए Whit d कि इसमें देखिए इसके हलके हमका बुलू जैसा रशनी दिख रहा है हम क эфф義нес कोई गराफिक नहीं है जो अगर हम इसमें ब्हाटोटेंक पिशूंबनों की बात करें तो इसमें कौन ignorant आ रहे और आ जब वोल्टेज नहीं आ रहे हैं यह भी देख लिजिए कि पूरा देखिएगा तभी समझ पाईएगा फ्रेंट्स तो इसमें हम सबसे पहले भीजिएट चेक करेंगे सड़ी यह भी सीजी यह देखिए 11.2 वोल्ट ठीक है अभी यहाँ पर भीयान दिख रहा है यह भीजिएच हुआ तो देखें यह भीजिएच जीरो भीजिएच भी जीरो है और यह यहाँ पर एवी डीडी देखें तो हमारा एवी डीडी भी नहीं आ रहा है प्रेट्स और यहाँ पे 3.3 वोल्ट यह ओक्य है और इधर 1.8 वोल्ट तो यह 1.8 वोल्ट भी ओक्य है भीजिएच और एवी डीडी हमारा नहीं बंदा नुझ सब बंदाए तो इस में वोता क्या है कि यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जी के भी लाइन्स के दोनों साइड आ देेख रहे नहीं तो इधर से हमको किसी एक साइव से कंट करना है कि कि अगर बॉल्टेज नहीं बनें तो फिर दूसरे साइड से कट करना है उसको जोड़ देना है कि तो अजो मैं इस साइड का कट करूंगा उसके बाद देखते हैं कि वोल्टेज आमारा बनता है और नहीं बनता है ठीक है फ्रेंट्स बैरे रही मेरे वीडियो पर अजो मैं इधर का कट करता हूँ देखिए मैं इसको कट किया इधर नहीं किया हूँ बस इधर किया हूँ और चार्ट रेक किया हूँ चार मात्र तो अजो मैं देखता हूँ कि वोल्टेज मेरा बना या नहीं बना देखें इसमें VGH तो देखें 29.4 भूल्ट यह हमारा भूल्टेज बन चुका है यह भी डिडी देखें 13.7 बतलब 13.7 तो भूल्टेज बन चुका है पिक्चर देखते हैं पिक्चर आ चुका हो जाना चाहिए यह देखें एंड्रोड इस स्टार्टिंग देखें तो इस तरह से आप टीवी रिप्यार कर सकते हैं अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेर, सब्स्क्राइब किजिए और ऐसी सपोर्ट करते रहे हैं तो दिल्चे थैंक यू फ्रेंट्स